भारतीय टीम के पूर्व खिलाड़ी और Bengal टीम के कप्तान Manoj Tiwary ने Cricket के सभी फॉर्मेट से Retirement की घोषणा कर दी। इसके बाद उन्होंने MS Dhoni की कप्तानी की आलोचना कर दी। Manoj Tiwary का कहना था कि शतक लगाने के बावजूद भी धोनी ने उन्हें भारतीय टीम से बाहर कर दिया था। Manoj Tiwary ने कहा कि अगर मुझे यह सवाल पूछने का मौका मिलता है तो मैं MS Dhoni से जरूर पूछना चाहूंगा कि 2011 में शतक लगाने के बाद भी मुझे प्लेइंग 11 से बाहर क्यों कर दिया था। उन्होंने 2011 में चेन्नई में West Indies के खिलाफ 104 रनों की नाबाद पारी खेली थी, लेकिन उनको इस शानदार प्रदर्शन के बावजूद भी अगले मैच से बाहर कर दिया गया था, खासकर Australia के उस दौरे में जहां Virat Kohli, Rohit Sharma और सुरेश रैना कोई भी रन नहीं बना रहा था। उन्होंने कहा, मुझ में Rohit Sharma, Virat Kohli बनने की क्षमता थी, लेकिन मैं नहीं बन सका। जब मैं देखता हूं कि कई खिलाड़ियों को मुझसे ज्यादा मौके मिल रहे हैं तो मुझे बहुत दुख होता है।